हेलो गुड इवनिंग दोस्तों, मैं हुक्म सिंह अपने YouTube channel target achievers zone में आपका स्वागत करता हूं। अपने Indian Geography की सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए आज हम लेक्चर सिक्स पढ़ेंगे, जिसमें हम mountain passes of India discuss करेंगे। दोस्तों, अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये टॉपिक बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसलिए हम इसको दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। आज हम पहले पार्ट में हिमालयन माउंटेन रेंजेज में जितने भी पासेज हैं उनको डिस्कस करेंगे, एंड नेक्स्ट पार्ट में हम जो हमारा पेनिनसुलर रीजन है उसमें जो mountain passes हैं उनको डिस्कस करेंगे। दोस्तों, मैं आशा करता हूँ ये सीरीज़ आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आ रही होगी और आप इसका फ़ायदा फ़ायदा उठा रहे होंगे। दोस्तों, ये जो सीरीज़ है ये आपके लिए UPSC, एसएससी, रेलवे या फिर आपका कोई भी स्टेट पीसीएस एग्ज़ाम हो या फिर कोई अदर एग्ज़ाम हो किसी भी स्टेट का, हर किसी के लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहने वाली है, क्योंकि दोस्तों हर एग्ज़ाम में Indian Geography का पोर्शन आता ही है। तो आप इसका फ़ायदा उठाइए, रेगुलरली फॉलो कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, अगर मैं आपको ओवरव्यू दूँ जो हमारे mountain passes हैं, तो दोस्तों मेनली आपको जो ज़्यादा फोकस करना है ये आपको जम्मू कश्मीर का एरिया है, वहाँ जो पासेज हैं, उससे नीचे हिमाचल प्रदेश के पासेज हैं, उससे नीचे जो उत्तराखंड के पासेज हैं, उसके बाद जो हमारे नॉर्थ ईस्ट वाले पासेज हैं, ये बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं। कुछ पासेज महाराष्ट्र वाले और एक जो तमिलनाडु की साइड है, तमिल तमिलनाडु केरला साइड, तो ये मेन मेन पासेज हैं। तो हम each and every concept clear करते हुए हम हर पास को डीपली डिस्कस करेंगे, तो आपको बहुत मज़ा आने वाले मज़ा आने वाला है। तो देखिए, अगर मैं आपको थोड़ा थोड़ा ओवरव्यू दूं तो देखिए जम्मू कश्मीर के जो पासेज हैं, अगर मैं उनको ड्रॉ करने की कोशिश करूं तो आपको सबसे ऊपर मिलेगा यहाँ मिंटका पास, ठीक है। इसके बाद इसके जस्ट पास में मिलेगा आपको पीरपक पास। देखिए दोस्तों, मैं बोल रहा हूँ, मैं लिखूँगा नहीं इनको, आगे आने वाली स्लाइड्स में मैं आपको बता दूंगा, आप बस इनकी लोकेशन देखते रहिए, ठीक है। उसके बाद आपको मिलेगा खुंजेरब पास, उसके नीचे, ठीक है, और इसके जस्ट नीचे नीचे मिलेगा आपको एगिल पास, ठीक है। इसके बाद एक पास आपको यहाँ मिलेगा जिसको क्वारा टैग पास बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद एक पास आपको इधर मिलेगा जिसको बोलते हैं हम लानकला, ठीक है। इसके बाद आपको एक पास यहाँ मिलेगा जिसको बोलते हैं हम, देखिए दोस्तों ये अक्साई चीन वाले हिस्से में लोकेटेड है लानकला। इसके बाद इसके नीचे मिलेगा आपको चांगला, ठीक है, ये वाला, और एक मिलेगा आपको इधर जिसका नाम है ईमिसला, I am I S, ईमिसला, ठीक है। इसके बाद देखिए जो बीच में हैं उनको देखिए, एक मिलेगा आपको इधर जिसको बोलते हैं बुर्जिल पास, ठीक है। उसके बाद मिलेगा आपको इधर जिसको बोलते हैं हम जोजिला पास, ठीक है। इसके बाद मिलेगा आपको एक इधर जिसको बोलते हैं हम खारदुंगला पास, ठीक है। इसके बाद एक मिलेगा आपको इधर जिसको बोलते हैं हम पीर पंजाल पास। इसके बाद आपको इसके पास में ही एक इधर मिलेगा जिसको बोलते हैं हम बनिहाल पास, ठीक है। और लास्ट वन इज एक मिलेगा आपको इधर जिसको बोलते हैं हम पेंसिला, ठीक है। तो ये थे दोस्तों जम्मू कश्मीर के मेन मेन पासेज। अब हम आगे, ये है हमारा हिमाचल प्रदेश का मैप, ठीक है। ये हिमाचल प्रदेश का मैप है। तो हिमाचल प्रदेश में जो पासेज हैं हम उनको ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश में दो पासेज हैं, सॉरी चार पासेज हैं, उनको मैं ड्रॉ कर देता हूं आपके लिए। सबसे जो ऊपर है वो है हमारा बारालाचा पास, ठीक है। उसके बाद है आपका ये, अ, रोहतांग पास, जो कि आपके कुल्लू और लाहौल स्पीति वाले एरिया को जोड़ता है, ठीक है। उसके बाद है आपका देवसा पास, ठीक है। एंड लास्ट वन इज, अ, आपका मिलेगा शिपकिला पास इधर, ठीक है। तो ये चार पासेज हैं, दोबारा बता देता हूँ कौन-कौन से। सबसे ऊपर मिलेगा आपको बारालाचा पास, उसके बाद आपका रोहतांग पास, उसके बाद आपका Devsa pass and last one is Shipki La pass, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आपको लोकेशन मैप वाइज पता होनी चाहिए और आपको, अ, ये भी पता होना चाहिए कौन सा पास किस स्टेट में लोकेटेड है और कौन-कौन से एरियाज को आपस में कनेक्ट करता है। तो दोस्तों ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तो देखिए आपको छः पासेज मिलेंगे कहाँ, उत्तराखंड में, ठीक है। तो अगर मैं उत्तराखंड के पासेज को ड्रॉ करने की कोशिश करूं तो जो हमारा ये उत, उत, ये आपका उत्तराखंड और नेपाल के बीच में एक पास लोकेटेड है। वैसे ये, आ, जो हमारा उत्तराखंड है और तिब्बत वाला हिस्सा है चाइना का, वहाँ के बीच में लोकेटेड है। पर जो हमारा पिलग्रिम्स का जो मेन साइट है मानसरोवर, वहाँ जाने के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पास है जिसको बोलते हैं हम दीफू पास, ठीक है, ठीक है, दीफू पास। उसके ऊपर मिलेगा आपको उत्तराखंड में नीति पास, ठीक है, उसके ऊपर मिलेगा आपको माना पास। ठीक है, तीन हो गए। उससे ऊपर मिलेगा आपको मनसा दूरा पास, मनसा दूरा पास। ठीक है, उसके बाद सबसे ऊपर मिलेगा आपको मुलिंगला पास, और एक इधर लोकेटेड है जिसको बोलते हैं हम ट्रेल्स पास। तो ये छह पासेज उत्तराखंड में लोकेटेड हैं, तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। बाकी आपको मैं आगे स्लाइड्स के माध्यम से, मैप के माध्यम से समझाऊंगा अभी। तो ये ओवरव्यू मैंने आपको दे दिया है, तो ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, देखिए अब आप ये समझिए पहले कि माउंटेन पासेज होते क्या हैं। देखिए माउंटेन पासेज ऐसा एक कनेक्टिविटी रूट होता है जो एक कंट्रीज के डिफ-, या तो डिफरेंट पार्ट्स को आपस में जोड़े या फिर, अ, कंट्रीज के पार्ट्स को अदर कंट्रीज के साथ में जोड़े। इस पास, इन पासेज को हम as a navigable route use कर सकते हैं, ट्रेड के लिए यूज कर सकते हैं, वॉर के लिए यूज कर सकते हैं, या दोनों ह्यूमन एंड एनिमल्स के माइग्रेशन के लिए यूज कर सकते हैं। ठीक है, ये माउंटेन पासेज हो सकता है बहुत ज़्यादा हिल ऊंचाई पे लोकेटेड यानी हाई स्टेप्स पे भी हो सकता है, और हो सकता है ये बहुत ही लंबी वैलीज आपस में वैलीज की कंटिन्यूएशन हो, ऐसा भी कोई पास हो सकता है। तो I hope आपको क्लियर हुआ होगा कि माउंटेन पासेज एक्चुअली होते क्या हैं। ठीक है, अब इंडिया के जो इम्पोर्टेंट माउंटेन पासेज हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जोजिला पास मैंने आपको जोजिला पास की लोकेशन बताई थी। जैसे मान लेते हैं ये जम्मू कश्मीर है, तो बीच वाले पास थे वो मैंने आपको बताए थे। जैसे ये आपका इधर बताया था मैंने आपको बुर्जिल पास, उसके बाद यहाँ जोजिला पास और ये खारदुंगला पास। यहाँ पर मैंने बताया था आपको पीर पंजाल पास, उसके बाद यहाँ बताया था बनिहाल पास। ठीक है, तो ये जो जोजिला पास है इसकी लोकेशन ये बीच वाली लोकेशन है, जो कि हमारी श्रीनगर से लेह जाने के लिए जो रूट है उस पर लोकेटेड है। तो देखिए ये जो हमारे जम्मू कश्मीर में जास्कर रेंज है उस पर लोकेटेड है। पहली बात, ये जो रोड रूट है ये श्रीनगर से लेह जाते हैं उस रोड पर लोकेटेड है। ठीक है, ये It has been created by the Indus river और इंडस रिवर के फ्लो के द्वारा इसकी उत्पत्ति हुई इस जोजिला पास की। तो आपको पता होना चाहिए कि जो इंडस रिवर है वो कौन से पास से एंट्री करके इंडिया में आती है, ये है जोजिला पास। अब मेरे को आप कमेंट सेक्शन में ये बताइए कि जो हमारी इंडस रिवर है वो इंडिया में जब एंटर करती है लेह में तो वो कौन से पास से एंट्री करती है। आगे आने वाले लेक्चर में मैं सॉरी सॉरी इसी लेक्चर में मैं आगे आपको बताऊंगा, तब तक आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं अगला बनिहाल पास, ठीक है। Banihal pass is a mountain pass across, ये भी पीर पंजाल रेंज में लोकेटेड है, ठीक है। जो जोजिला पास था वो जास्कर रेंज में था। देखिए दोस्तों, ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, ये आपको क्लियर होना चाहिए कि जास्कर रेंज कहाँ है, पीर पंजाल रेंज कहाँ है। एक बार मैं और आपको रिवाइज करा देता हूँ। देखिए, जो हमारी मान लेते हैं ये है हमारे ट्रांस हिमालयाज की मैंने आपको तीन रेंजेस बताई थी, कौन कौन सी, कराकोरम, लद्दाख और जास्कर, ठीक है। और जो मेन हिमालयाज की मैंने आपको तीन रेंजेस बताई थी, कौन कौन सी, ग्रेटर हिमालयाज, मिडिल या लेसर हिमालयाज और शिवालिक या आउटर हिमालयाज, ठीक है। तो ये जो जोजिला पास है ये हमारा जास्कर रेंज यानी कराकोरम, लद्दाख, जास्कर इस रेंज में लोकेटेड है, ठीक है। और जो बनिहाल पास है that is located in the Pir Panjal range. जैसा कि मैंने आपको बताया था, जो हमारे मिडिल या लेसर हिमालयाज हैं उनकी दो मेन रेंजेज मैंने बताई थी आपको, पीर पंजाल और धौलाधर। तो जो मिडिल हिमालयाज की जो पीर पंजाल रेंज है उसमें ये बनिहाल पास लोकेटेड है। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा, ठीक है। तो इसका जो एलिवेशन देखें तो ये 2832 मीटर की हाइट पे लोकेटेड है। ये हमारा कश्मीर वैली को जो हमारी यूटी है, कौन सी, जम्मू कश्मीर, देखिए जो हमारी कश्मीर वैली है, जो हमारी जे एंड के की जो कश्मीर वैली है उसको आउटर हिमालयाज से कनेक्ट करता है। आउटर हिमालयाज बोले तो मैंने जस्ट अभी आपको बताया, जैसे कि शिवालिक्स, शिवालिक्स से कनेक्ट करती है या फिर शिवालिक से नीचे जो अदर पार्ट्स है यानी जो हमारे इंडो गंगेटिक प्लेन्स है, यानी कि जो इंडिया का जो हिमालय से नीचे वाला जो सदर्न हिस्सा है वहाँ पे जाने के लिए ये रास्ता है, ठीक है। कश्मीरी लैंग्वेज में इसका मतलब होता है ब्लिजर्ड, ठीक है, यानी बर्फीले हवाएं, बर्फीले तूफान। इसके बाद देखते हैं हम सिपकिला।
देखिए शिपकिला जो mountain pass है यहाँ पे एक बॉर्डर पोस्ट है विद ए डजन बिल्डिंग्स, यानी दर्जनों बिल्डिंग्स के साथ में यहाँ बॉर्डर पोस्ट है। कहाँ? इंडो चाइना के बॉर्डर पे। देखिए जैसा कि मैंने आपको पूछा था पिछले स्लाइड में कि जो हमारी सतलज रिवर है वो कौन से पास से इंडिया में लेह में एंट्री करती है, तो ये वही शिपकिला पास है जहाँ से हमारी सतलज रिवर एंट्री करती है। तो Sutlej enters India near this pass, ठीक है। इसके बाद बारालाचा पास, बारालाचा पास को मैंने अभी आपको बताया जो कि हमारा कहाँ मिलेगा, हिमाचल प्रदेश में, सबसे ऊपर वाला पास हिमाचल प्रदेश में। क्या बताए थे मैंने हिमाचल प्रदेश में, याद कीजिए। हिमाचल प्रदेश में सबसे ऊपर बताया था मैंने बारालाचा, फिर रोहतांग पास, फिर देवसा पास और सबसे नीचे कौन सा, शिपकिला पास, ठीक है। तो ये Baralacha pass is also known as Baralacha pass, Baralacha La या बारा ला का मतलब दोस्तों पास ही होता है, तो बारालाचा ला या बारालाचा पास। mountain pass कहाँ है? जास्कर रेंज में। आपको क्लियर होगा जास्कर रेंज के बारे में। किस किस को जोड़ता है ये? जो लाहौल डिस्ट्रिक्ट है हिमाचल प्रदेश का, उसको लेह डिस्ट्रिक्ट है लद्दाख में, उससे जोड़ता है, जो कि लेह मनाली हाईवे पे लोकेटेड है, ठीक है। इसके बाद देखते हैं रोहतांग पास। ये रोहतांग पास हमारी जो ईस्टर्न पार्ट है पीर पंजाल रेंज का, वहाँ लोकेटेड है। ये जो मनाली है हिमाचल प्रदेश में, उससे इक्यावन किलोमीटर की ऊंचाई पर लोकेटेड है और ये जो कुल्लू को लाहौल एंड स्पीति से जोड़ता है। दोस्तों इस पास पर मैं गया हुआ हूँ, बहुत ही ऊंचाई पर लोकेटेड है ये और बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है यहाँ, बर्फ़ देखने लायक होती है यहाँ, स्नोफॉल, ठीक है। तो ये कुल्लू वैली को लाहौल एंड स्पीति वैली जो हिमाचल प्रदेश से जोड़ता है, ठीक है। देखिए अगर मैं आपको, जैसे मैंने बता ही दिया पहले, हिमाचल प्रदेश के पासेज की पासेज के बारे में बताऊं तो सबसे ऊपर बताया था मैंने कौन सा, बारालाचा पास, उसके बाद रोहतांग पास, उसके बाद Devsa pass and last one is Shipki La pass, ठीक है। जो शिपकिला पास है हमारा इंडिया और जो तिब्बत वाला रीजन है उसको कनेक्ट करता है, ठीक है। इसके बाद देखिए माना पास, ये व्हीकल एक्सेसिबल पासेज में सबसे हाईएस्ट पास है वर्ल्ड का। दोबारा सुनिए, it is one of the highest vehicle accessible passes, यानी व्हीकल एक्सेस है जहां उनमें सबसे हाईएस्ट पास है ये वर्ल्ड का, पता होना चाहिए आपको। कंटेनिंग ए रोड कंस्ट्रक्टेड, इसके जो रोड बनाया गया था 2005 से 10 के बीच में बनाया था, किसके द्वारा? बीआरओ के द्वारा, बोले तो बॉर्डर रोड्स ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। किस किस लिए? इंडियन आर्मी के लिए।
ठीक है, ये इंडिया और चाइना के बॉर्डर पे लास्ट पास है, ये भी आपको पता होना चाहिए। And next one is Niti pass. ठीक है, नीति पास अट्ठावन सौ मीटर लोकेटेड एट अट्ठावन सौ मीटर की ऊंचाई पर लोकेटेड है। ये किसको, किस किस को कनेक्ट करता है? इंडिया और तिब्बत को कनेक्ट करता है। ठीक है, ये उत्तराखंड में लोकेटेड है, जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया था। ठीक है, इसके बाद नाथुला। देखिए नाथुला के बारे में, नाथुला मिलेगा आपको सिक्किम में। मैं आपको इनकी लोकेशन बता देता हूँ। मान लेते हैं ये हमारा सिक्किम है, ठीक है, तो ऊपर मिलेगा आपको नाथुला और यहाँ मिलेगा आपको जिलिपला। ये दो पासेज मिलेंगे आपको कहाँ? सिक्किम में। ठीक है, उसके बाद अगर हम अरुणाचल प्रदेश की बात करते हैं तो मेन मेन पासेज मैं आके बता देता हूँ। यहाँ मिलेगा आपको बोमडीला पास, ठीक है, उसके बाद इधर मिलेगा आपको कौन सा, आपका यांगयप पास मिलेगा, इसके बाद दिहांग पास मिलेगा, इसके बाद दीफू पास मिलेगा। ठीक है, तो इस तरीके ये मेन मेन पासेज हैं, बाकी मैं आपको स्लाइड के माध्यम से समझाऊंगा। ठीक है, देखिए नाथुला जो पास है ये एक mountain pass है जो ईस्टर्न हिमालयाज हैं, वहाँ कहाँ, ईस्ट सिक्किम डिस्ट्रिक्ट में, यानी जो सिक्किम का ईस्ट सिक्किम, सिक्किम डिस्ट्रिक्ट है, यानी कि ईस्टर्न साइड में, सिक्किम के ईस्टर्न साइड में लोकेटेड है। It connects the East Sikkim के नाम से एक डिस्ट्रिक्ट है, उसमें लोकेटेड है वैसे ही है। It connects the Indian state of क्या, सिक्किम, और जो चाइना का जो ऑटोनॉमस रीजन है कौन सा, तिब्बत, वहाँ से उसको कनेक्ट करता है। ठीक है, अगर हम इसका मतलब देखें तो नाथू का मतलब होता है लिसनिंग ईयर्स, और ला का मतलब पता ही होगा आपको, मैंने बताया था, पास होता है। ठीक है, इसके बाद देखते हैं जिलिपला, इसके जस्ट नीचे लोकेटेड है जिलिपला। ठीक है, तो जिलिपला बयालीस सौ सड़सठ मीटर के एलिवेशन पर लोकेटेड है। अगर फीट में देखें तो तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे फीट, लगभग चौदह हज़ार फीट की हाइट पे लोकेटेड है। ये हमारा जो ईस्ट सिक्किम डिस्ट्रिक्ट है सिक्किम का, उसको जो चाइना का ऑटोनॉमस रीजन है तिब्बत, उसकी कैपिटल ल्हासा से कनेक्ट करता है। ठीक है, तो ये दोनों पास सिक्किम के हो गए। देखिए अगर हम स्टेट वाइज मैं इनको मोटा मोटा और समझाऊं तो ये मैंने आपको सब बता ही दिए हैं। ये हैं आपके जम्मू कश्मीर के पासेज। ठीक है, जम्मू कश्मीर में आपको देखिए मैंने बताया था मिंटका पास, उसके बाद आपका पारपीक पास, उसके बाद आपका खुंजेरब पास, ठीक है, उसके बाद बताया मैंने आपको एगिल पास, उसके बाद क्वाराटेगला पास बताया था, उसके बाद लनकला, उसके बाद चांगला, उसके बाद ये ईमिस पास बताया था, उसके बाद आपको ये बुर्जिल पास, जोजिला पास, खारदुंगला, उसके बाद पीर पंजाल, बनीहाल और आपका लास्ट वन is पैंसी ला। तो ये पासेज मैंने आपको ऑलरेडी लोकेट कराए थे मैप पे। ठीक है, तो इस तरीके से आपको लोकेशन पता होनी चाहिए, कौन-कौन से एरियाज कनेक्टेड होते हैं इन पासेज से वो पता होना चाहिए। ठीक है, देखिए अब मैं इनकी थोड़ा थोड़ा बता देता हूँ इनके बारे में। जो अगर खारदुंगला पास है उसकी बात करें तो this is highest motorable pass in the country. ये देश का सबसे हाईएस्ट मोटरेबल पास है। कौन सा? खारदुंगला पास। ठीक है, किस किस को कनेक्ट करता है? ये जो हमारा इंडिया का लेह वाला रीजन है उसको सियाचिन ग्लेशियर, सियाचिन ग्लेशियर से कनेक्ट करता है। ये विंटर्स के दौरान बर्फ़ के कारण बंद ही रहता है। ठीक है, इसके बाद हमारा दूसरा है थांगला या टैगलांगला। ठीक है, तो ये हमारा थांगला, ठीक है, ये कहाँ लोकेटेड है? ये लद्दाख में लोकेटेड है। ठीक है, ये सेकंड हाईएस्ट मोटरेबल पास है इंडिया का। पहले नंबर पर हाईएस्ट कौन सा था हमारा? Khardungla, and second highest is Thangla. ठीक है, इसके बाद है हमारा एगिल पास। ये हमारा जो हमारी हाईएस्ट पीक है इंडिया की, जो कराकोरम रेंज में लोकेटेड है, कौन सी? के टू। के टू बोले तो गॉडविन ऑस्टिन, इसके नॉर्थ में लोकेटेड है। ठीक है, ये किस किस को कनेक्ट करता है? जो हमारा इंडिया का लद्दाख वाला रीजन है उसको चाइना के जिंजियांग प्रोविंस से कनेक्ट करता है। ठीक है, और जो हमारा विंटर का सीजन है नवंबर से लेकर मई के महीने तक ये बंद रहता है ड्यू टू दी स्नोफॉल. ठीक है, इसके बाद चांगला। चांगला ये ग्रेटर हिमालयाज में लोकेटेड है। दोस्तों अब आपको ये हिमालयन रेंजेस क्लियर होंगी क्योंकि मैंने कितनी बार आपको बता भी चुका हूँ। तो ये ग्रेटर हिमालयाज में जो मेन हिमालयाज की हमारी जो तीन रेंजेज हैं, ग्रेटर हिमालयाज, मिडिल हिमालयाज और शिवालिक्स, तो ये ग्रेटर हिमालयाज में लोकेटेड है। ये लद्दाख को तिब्बत से कनेक्ट करता है ये वाला पास कौन सा? चांगला। ठीक है, इसके बाद है हमारा लनकला। लनकला ये दोस्तों अक्साई चीन वाला जो एरिया है उसमें लोकेटेड है लद्दाख रीजन में। ठीक है, ये लद्दाख को लिहासा से कनेक्ट करते हुए चाइनीज़ अथॉरिटी ने, देखिए लद्दाख को चाइना से ये कनेक्ट करता है पहली बात, और फिर इसको जो लिहासा से कनेक्ट करने के लिए चाइनीज़ अथॉरिटी ने जिंजियांग और तिब्बत के बीच में एक रोड भी बनाया है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट वन देखते हैं ईमिसला। ठीक है, ईमिसला जो पास है यहाँ बहुत ही जियोग्राफिकल डिफ़िकल्ट जियोग्राफिकल टेरेन है, यानी बहुत ही उबड़ खाबड़ यहाँ का एरिया है। ठीक है, और यहाँ बहुत ही स्टीप स्लोप्स मिलेंगे आपको, और ये विंटर्स के दौरान क्लोज रहता है बर्फ़ के कारण, और ये लद्दाख और तिब्बत को कनेक्ट करता है। ठीक है, इसके बाद हमारा बारालाचा, ये हमारा जो जम्मू कश्मीर वाला नेशनल हाईवे है उस पर लोकेटेड है और ये लेह और मनाली को कनेक्ट करता है, ठीक है। इसके बाद ये उत्तराखंड के जो पासेज हैं मैं इनको बता देता हूँ एक बार और, बाकी मैंने आपको बता ही दिया था। देखिए सबसे नीचे आपको ये लीपू लेक वाला मिलेगा जो कि मानसरोवर के लिए जो पिलग्रिम्स हैं उसके लिए ये रास्ता यूज किया जाता है, लीपू लेक वाला। उससे ऊपर मिलेगा आपको नीति पास, उससे ऊपर मिलेगा आपको ये माना पास जो कि वर्ल्ड का हाईएस्ट व्हीकल एक्सेसिबल पास है, जो कि मैंने आपको बताया ही था। ये है ट्रेल्स पास। इसके बाद ये है आपका मांगशाधुरा पास और सबसे ऊपर है हमारा मुलिंग पास या मुलिंगला, ठीक है। तो देखिए मैं इनके बारे में थोड़ा थोड़ा आपको बता देता हूँ। ट्रेल्स पास है, ये उत्तराखंड में लोकेटेड है, क्योंकि मैंने ये उत्तराखंड के ही बताए हैं आपको, तो ये उत्तराखंड में लोकेटेड है, ठीक है। ये पिंडारी ग्लेशियर कहाँ सिचुएटेड है? Situated at the end of the Pindari glacier. और किस किस को कनेक्ट करता है? पिंडारी वैली को मिलाम वैली से कनेक्ट करता है। तो दोस्तों ये चीज़ें आपको याद रखनी है और याद रखनी पड़ेंगी कि जो पता होना चाहिए आपको जो ट्रेल्स पास है वो कौन-कौन सी दो वैलीज को कनेक्ट करता है, तो आपको पता होना चाहिए पिंडारी वैली और मिलाम वैली को कनेक्ट करता है, ठीक है। या ये बहुत ही स्टीप है और ये उबड़ खाबड़ यहाँ का टेरेन है, ठीक है। इसके बाद लीपू लेक जो कि उत्तराखंड और तिब्बत को जोड़ता है, कहाँ लोकेटेड है? उत्तराखंड में, क्योंकि उत्तराखंड के ही चल रहे हैं। किस किस को कनेक्ट करता है? उत्तराखंड को तिब्बत से कनेक्ट करता है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट बॉर्डर पास है ट्रेड के पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है, चाइना के साथ में। और ये पिलग्रिम्स के द्वारा मानसरोवर जाने के लिए भी इसको ट्रेवल रूट की तरह यूज किया जाता है, ठीक है। Next one is Mana pass. Mana pass है ये उत्तराखंड और तिब्बत के बीच में, ये भी उत्तराखंड और तिब्बत के बीच में लोकेटेड है, ठीक है। ये ग्रेटर हिमालयाज में लोकेटेड है जो कि तिब्बत को उत्तराखंड से कनेक्ट करता है। ये विंटर के दौरान ज़्यादातर बंद रहता है, ठीक है। इसके बाद है मांगशाधुरा पास, ठीक है, ऊपर से सेकंड, सेकंड लास्ट, ठीक है, सबसे ऊपर वाला था हमारा मुलिंग पास, ठीक है। तो ये भी उत्तराखंड में लोकेटेड है। ये लैंडस्लाइड्स के लिए फेमस है, यानी जो भूस्खलन की प्रक्रिया यहाँ बहुत ही फेमस है। मानसरोवर जाने के लिए पिलग्रिम्स के द्वारा ये रूट भी इस्तेमाल किया जाता है। और ये कहाँ लोकेटेड है? हमारे कूठी वैली में लोकेटेड है मांगशाधुरा पास, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं मुलिंगला पास। ये नॉर्थ गंगोत्री में लोकेटेड है, छप्पन सौ उनहत्तर मीटर के एलिवेशन पे, हाइट पे, ग्रेट हिमालयाज में। ठीक है, ये भी एक सीजनल पास है जो कि उत्तराखंड और तिब्बत को कनेक्ट करता है और स्नो कवर्ड विंटर के दौरान यहाँ कॉमन है, इसलिए ये विंटर के दौरान बंद रहता है। ठीक है, इसके बाद देख, इसके बाद देखते हैं हम नीति पास। ये भी उत्तराखंड और तिब्बत को जोड़ता है, ये भी स्नो कवर की वजह से बंद रहता है विंटर्स के दौरान। ठीक है, इसके बाद है हमारा देवसा पास। ये हमारी देवसा पास है, स्पीति वैली और पार्वती वैली को कनेक्ट करता है। It joins Spiti valley and Parvati valley. ये हाई mountain pass है, किस किस के बीच में? कुल्लू और स्पीति है जो हिमाचल प्रदेश का, उनके बीच में। ठीक है, ये जो हमारा पिन पार्वती पास है उसके लिए एक बाईपास की तरह भी काम करता है। इसके बाद हमारा रोहतांग पास, ये हमारा जम्मू के सॉरी हिमाचल प्रदेश में लोकेटेड है और ये जो हमारा आ, कुल्लू के एरिया को ये लाहौल स्पीति से जोड़ता है। ठीक है, इसके बाद कश्मीर के ये पासेज मैंने आपको बताई दिए हैं। ठीक है, एक बार और रिवाइज करा देता हूँ आपको, पक्के हो जाएंगे। देखिए सबसे ऊपर मैंने बताया था आपको मिंट का पास, उसके बाद आपका पारपीक पास, उसके बाद आपका कुंजेरब पास, उसके बाद आपका एगिल पास। देखिए ये क्वारा टैगला और ये आपका लनकला, उससे नीचे ये है हमारा चांगला। ठीक है, और यहाँ लोकेटेड है ये वाला, ये है हमारा ईमिस पास। जो बीच वाले हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ये है हमारा बारालाचा पास, ये है जोजिला पास, ये हमारा खारदुंगला पास, ये है पीर पंजाल पास, इसके बाद ये वाला हमारा बनिहाल पास और ये है हमारा पेंसिला। ठीक है, तो आपको दोस्तों पता होना चाहिए इनकी लोकेशन। इसके बाद मैं इनके बारे में थोड़ा थोड़ा बता देता हूँ आपको। देखिए बनिहाल पास, ये इसको जवाहर टनल के नाम से जाना जाता है। ठीक है, ये बनिहाल वाले एरिया को क्वाजीगंड वाले एरिया से जोड़ता है, जो कि हमारा जम्मू कश्मीर में ही लोकेटेड है ये वाला एरिया। ठीक है, इसके बाद जोजिला पास, ये श्रीनगर को कारगिल और लेह से जोड़ता है। ठीक है, यहाँ बेकन फोर्स लगाई गई है बीआरओ के द्वारा, जो कि यहाँ के देख रेख मेंटेनेंस इस रोड के वही करती है। ठीक है, इसके बाद बुर्जिल पास, बुर्जिल पास हमारा जो श्रीनगर और किशन किशनगंगा वैली है उसको कनेक्ट करता है और ये किस किस कौन कौन सी वैलीज को जोड़ता है हमारा एस्टोर वैली ऑफ कश्मीर किसके साथ में, कश्मीर की एस्टोर वैली को, कश्मीर की एस्टोर वैली को देवसाई प्लेन्स है जो हमारे लद्दाख के, उनसे जोड़ता है। ठीक है, इसके बाद आपका पेंसिला, पेंसिला हमारा कश्मीर और कारगिल वैली को, कश्मीर वैली को कारगिल से जोड़ता है, ठीक है। ये ग्रेटर हिमालयाज में लोकेटेड है। इसके बाद है हमारा पीर पंजाल पास, ठीक है। ये एक बहुत ही ट्रेडिशनल पास है जम्मू, जम्मू और श्रीनगर के बीच में, जम्मू और श्रीनगर के बीच में। जिस टाइम पे इंडिया पाकिस्तान का पार्टीशन हुआ था उस टाइम पे इसको बंद कर दिया गया था, ठीक है। इसके बाद कुछ जो हमारे north eastern, north eastern states हैं उनके पासेस देख लेते हैं, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ एक बार मैप पे। देखिए दो पासेज मिलेंगे आपको सिक्किम में, कौन-कौन से? ऊपर मिलेगा आपको नाथुला और उससे नीचे मिलेगा आपको कौन सा, आपका जिलिपला, ठीक है। इसके बाद ये आपका बॉमडीला पास है, ठीक है। ये आपका यांगयप पास है। इसके बाद ये आपका दिहांग पास है, ये आपका ये वाला दीफू पास है। दोस्तों ये वाला क्वेश्चन वो है पास जिस टाइम पे इंडिया चाइना का वॉर हुआ था 1962 में, तो उस टाइम पे चाइनीज़ आर्मी के द्वारा इंडिया में एंट्री करने के लिए यही वाला पास यूज किया था। आपको पता होना चाहिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप स्टार मार्क लगा लीजिए, किसी न किसी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि चाइना के द्वारा वॉर के दौरान 1962 में कौन सा पास यूज किया था इंडिया में एंट्री के लिए, तो that pass was the Diphu pass, ठीक है। इसके बाद आपका कुमजांग पास है, ठीक है। तो मेन मेन पासेज हैं ये, और ये आपको पता होना चाहिए जो चौकन पास है ये वाला, ये इम्पोर्टेंट पासेज हैं। बाकी मैं स्लाइड्स के माध्यम से आपको बता देता हूँ। देखिए नाथुला पास है, ये हमारा हिमालयन रेंजेज में लोकेटेड है, जो हमारा इंडियन स्टेट है सिक्किम वहाँ, ठीक है। तो हिमालयन रेंज में सिक्किम में लोकेटेड है, 4310 मीटर की हाइट पे, ठीक है। Road passing through the Nathula was, पहले ये इसको सिल्क रूट के लिए यूज किया जाता है इस वाले नाथुला पास को, तो आपको पता होना चाहिए पहले सिल्क रूट के लिए कौन सा पास यूज किया जाता था, that was the Nathula pass, ठीक है। इसके बाद जिलिपला पास है, ये हमारा, ये भी सिक्किम में है, ईस्ट सिक्किम डिस्ट्रिक्ट में, और ये किस किस को कनेक्ट करता है, हमारे इंडिया के सिक्किम को जो तिब्बत की कैपिटल है लिहासा, उससे जोड़ता है, ठीक है। इसके बाद है हमारा बॉमडीला पास जो कि अरुणाचल प्रदेश में लोकेटेड है, ठीक है। ये It is located in the east of the Bhutan, यानी कि अरुणाचल प्रदेश में लोकेटेड है, ईस्ट ऑफ द भूटान, ठीक है। इसके बाद यांगयाप पास, ये उनतालीस सौ बासठ मीटर्स की हाइट पे लोकेटेड है और ये Indo China border joins the Arunachal Pradesh with the Tibet region, तो ये भी इंडिया तिब्बत के रीच बीच में है। इसके बाद हमारा दिहांग पास, जो कि अरुणाचल प्रदेश को मैंडले यानी कि हमारा जो हमारा म्यांमार है उससे जोड़ता है। तो it is located in the north north eastern states of Arunachal Pradesh. ये किस किस को कनेक्ट करता है? अरुणाचल प्रदेश किसके साथ में? म्यांमार के साथ में, ठीक है। इसके बाद ये दीफू पास है जो कि अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार के बीच में, ये एक्चुअली ट्राई जंक्शन पर लोकेटेड है हमारा इंडिया चाइना और म्यांमार के, ठीक है। इसके बारे में मैंने बता ही दिया आपको। ये जो इंडिया चाइना वॉर के दौरान 1962 में चाइना ने एंट्री के लिए इसी पास को यूज किया था, ठीक है। ये मैकमोहन लाइन पे लोकेटेड है। 1960 में चाइना एंड बर्मा डीमार्केट इसको अपना बॉर्डर इन्होंने डीमार्केट किया था, ठीक है। इसके बाद है हमारा कुमजांग पास, ये हमारा इंडो म्यांमार बॉर्डर पर लोकेटेड है, ये भी अरुणाचल प्रदेश को म्यांमार से कनेक्ट करता है। इसके बाद है हमारा पांगशो पास, ये जो पांगशो एक विलेज है म्यांमार में, उसके नाम से, नाम पे इसका नाम रखा गया है। और ये भी हमारा अ, इंडिया का अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार के बीच में एक कनेक्टिंग रूट है, एक पास है, ठीक है। इसके बाद है हमारा चौकन पास, ये भी अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार के बीच में पास है। तो दोस्तों इस तरीके से ये जो इंडियन माउंटेन्स है, हिमालयन माउंटेन्स है, उनके अंदर जो पासेज हैं वो लेक्चर कंप्लीट हुआ। इसका दूसरा पार्ट भी आएगा जिसमें हम सदर्न इंडिया के जो पेनिनसुलर रीजन है उस वाले एरिया के जो पासेज हैं उनको डिस्कस करेंगे। I hope आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। अगर आपका कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं उस डाउट को आपको क्लियर करने की कोशिश करूंगा। दोस्तों ये मेरे चैनल का नाम है टारगेट ACHIEVERS ZONE। आप इसको लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए। तो thank you so much, have a great day.